प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे सिंधु सभ्यता का प्रवर्ती भारतीय संस्कृति पर प्रभाव। हम सिंधु सभ्यता की विभिन्न विशेषताओं से अवगत हो चुके हैं। आज हम ये देखेंगे कि सिंधु सभ्यता के नष्ट होने के बावजूद भी कौन सी उनकी ऐसी विशेषताएं थी जो बाद के कालों में भी बनी रही, या ये कह सकते हैं कि कुछ विशेषताएं तो आज तक भी बदस्तूर जारी हैं। सिंधु सभ्यता भारतीय सभ्यता एवं संस्कृति का पहला महत्वपूर्ण चरण है, जिसके कई तत्व प्रवर्ती भारतीय संस्कृति में स्पष्ट परिलक्षित है। हिंदू धर्म के महत्वपूर्ण एवं लोकप्रिय देवता शिव का उद्गम स्रोत सिंधु सभ्यता ही है, तो लिंग पूजा की परंपरा भी इसी सभ्यता की देन है। प्रवर्ती भारतीय संस्कृति में नारी देवियों की परिकल्पना को भी सिंधु सभ्यता से समीकृत किया जा सकता है, क्योंकि मातृ देवी की उपासना उनके धार्मिक जीवन का महत्वपूर्ण आयाम था। पीपल, नाग, वृषभ आदि की पूजा की परंपरा भी सिंधु सभ्यता से ज्ञात है, जो आज भी प्रचलित है। चिंतन परंपरा में निवृत्ति मार्ग और योग का महत्वपूर्ण स्थान रहा है तथा इसका प्रारंभ भी सिंधु सभ्यता से ही प्रतीत होता है। इस प्रकार भारतीय संस्कृति में कई महत्वपूर्ण पक्षों एवं आयामों पर सिंधु सभ्यता का स्पष्ट प्रभाव दिखाई देता है। अब हम देखेंगे सिंधु सभ्यता की उत्पत्ति विषयक विभिन्न मान्यताओं का परीक्षण करेंगे हम। पर्याप्त एवं स्पष्ट साक्ष्यों के अभाव में सिंधु सभ्यता की उत्पत्ति का प्रश्न विवादास्पद है। D D Kosambi, Sir John Marshall, V G Child, M Wheeler, D S Gordon Kramer आदि इतिहासकारों ने सिंधु सभ्यता के उद्गम को मेसोपोटामिया से समीकृत किया है। इनका मानना है कि सिंधु सभ्यता की प्रथम किरण मेसोपोटामिया में प्रस्फुटित हुई, सॉरी सभ्यता की प्रथम किरण मेसोपोटामिया में प्रस्फुटित हुई तथा वहां से मिस्र होती हुई क्रमशः भारत में आई। भारतीय स्थलों पर स्वयं यहाँ के लोगों के पुरुषार्थ से सभ्यता के विकास का साक्ष्य नहीं मिला। रोमिला थापर तथा फेयर सर्विस जैसे इतिहासविदों ने सिंधु सभ्यता के विकास में ईरानी बलूची ग्रामीण संस्कृतियों के योगदान को स्वीकार किया है। आल चिंसन जैसे पाश्चात्य विद्वान की यह मान्यता है कि सिंधु यद्यपि सिंधु सभ्यता की उत्पत्ति तो भारतीय ही है, लेकिन यह आकस्मिक एवं प्रखर रूप से उद्भूत हुई है।
अमलानंद घोष एवं डीपी अग्रवाल जैसे भारतीय पुरातत्वविदों ने सिंधु सभ्यता से संबंधित नवीनतम उत्खनित स्थलों के परिप्रेक्ष्य में यह मान्यता प्रस्तुत की है कि यह सभ्यता न केवल मूल रूप से भारत में उद्भूत हुई, बल्कि क्रमिक विकास का परिणाम भी है। उल्लेखनीय है कि सिंधु सभ्यता से संबंधित विभिन्न क्षेत्रों में किए गए उत्खनन में सिंधु सभ्यता के साथ साथ सिंधु पूर्व की बस्तियों एवं संस्कृतियों के अवशेष भी मिले हैं। इस दृष्टि से अफ़गानिस्तान में मुंडीगाक, बलूचिस्तान में मेहरगढ़, किली गुल मोहम्मद, दम्ब सादात, शाहदम्ब, अंजीरा, कुल्ली, नाल, राना गुंडाई, पाकिस्तान के पंजाब में सराय खोला व जलीलपुर, सिंध में अमरी व कोट दीजी तथा भारत में कालीबंगा, बनवाली, राखीगढ़ी आदि उल्लेखनीय हैं। सिंधु पूर्व की इन विभिन्न बस्तियों के अवशेषों के आधार पर यह संभावना पुष्ट होती है कि इन विभिन्न क्षेत्रों में सिंधु सभ्यता से पूर्व भी जीवन यापन था और लोगों की स्थायी बस्तियाँ थी। यहाँ तक कि इनमें से कई क्षेत्रों की सैंधव नगरों के साथ तारतम्यता दिखाई देती है। कालीबंगा, राखीगढ़ी, अमरी आदि इस दृष्टि से उल्लेखनीय है। कालीबंगा से तो सिंधु पूर्व की किलेबंदी युक्त ग्रामीण बस्ती भी मिली है। अमलानंद घोष का निष्कर्ष है कि इस धारणा को कि सिंधु सभ्यता के निर्माण में बाहर से आए लोगों एवं तत्वों की भूमिका रही की अपेक्षा यह अधिक तर्कसंगत प्रतीत होता है कि यहीं के लोगों ने जिनका मस्तिष्क ग्रहणशील था इस सभ्यता की स्थापना की तथा इसमें सिंधु पूर्व की इन बस्तियों की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। यह हो सकता है कि पारस्परिक संपर्कों के कारण नगरीय जीवन के कुछ तत्व मेसोपोटामिया से स्वीकार किए गए हों और इसे यहाँ विस्तृत रूप में प्रस्तुत किया गया हो। आज यहीं तक, धन्यवाद।